हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आज जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो है articles. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो जितने भी Important articles हैं उसे आज हम पढ़ने वाले हैं। आपके एसएससी, सीजीएल या जिस एग्जाम की भी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर वहाँ पे जीके आता है तो एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन तो देखने को मिल ही जाता है। मतलब ये टॉपिक तो फिक्स है कि आर्टिकल से क्वेश्चन आता ही है। ओके, वैसे तो आपने बहुत बार ही पढ़ा होगा, बट कभी ना कभी ऐसा होता ज़रूर होगा कि आप भूल जाते होंगे। सो कुछ ऐसे ही tips and tricks से आज हम याद करने वाले हैं articles को, और इस वीडियो को देखने के बाद ना आप फिर कभी नहीं भूलेंगे, राइट। सो अब स्टार्ट करते हैं फटाफट से, और जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन होगी जो यूजफुल है आपके लिए वो हम पढ़ेंगे। कोई भी फालतू हम इसमें नहीं पढ़ने वाले, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन टू द पॉइंट हम बात करेंगे, क्योंकि हमारा मेन टारगेट है articles को याद रखना, तो हम सिर्फ articles पे ही ध्यान देंगे इस वीडियो में। ओके, सो अब स्टार्ट करते हैं फटाफट से। तो इस पेज पे मैंने कुछ articles लिखे हैं, इन्हीं आर्टिकल के बेसिस पे हमें सारे Important articles को याद रखना है। ओके, सो टिप नंबर वन क्या है कि आपको एक जनरल आइडिया होना चाहिए कि कौन सा आर्टिकल किसके बाद आता है। तो देखिए, क्योंकि भारत के संविधान की बात हो रही है और भारत का संविधान यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन किसके लिए है, नागरिकों के लिए है। सो, सबसे पहले क्या आ जाता है हमारा, भारत के बाद नागरिक आता है, यानी कि सिटीजनशिप। आर्टिकल क्या है इसका, पाँच से लेके ग्यारह। ओके, अब देखिए ये जो नागरिक है ना, इन्हीं के लिए तो फंडामेंटल राइट्स बनाए जा रहे हैं हम लोगों के लिए। सो फंडामेंटल राइट्स आएगा सिटीजनशिप के बाद, यानी कि बारह से लेके पैंतीस तक। ओके, फिर आता है हमारा डीपीएसपी थर्टी सिक्स से लेके फिफ्टी वन, फिर आता है सेंट्रल यानी कि यूनियन एंड इट्स बॉडीज फिफ्टी टू से लेके वन फिफ्टी वन तक। ठीक है, इसके बाद आता है स्टेट एंड इट्स बॉडी वन फिफ्टी टू से लेके टू थर्टी सेवन तक। इसलिए आपको एक जनरल आइडिया होना चाहिए कि किस आर्टिकल के बाद कौन सा आर्टिकल आता है। तो जैसे ही सेंट्रल और उसकी बॉडीज़ के सारे आर्टिकल खत्म हो गए, जैसे कि अटॉर्नी जनरल हो गया, सुप्रीम कोर्ट हो गया, तो ये क्या है, सेंट्रल की तो बॉडीज़ है। इसके जस्ट बाद आएगा स्टेट और इसकी बॉडीज़। ठीक है, तो अब आप देखिए कि ये जो हमने याद किया कि किसके बाद कौन सा आर्टिकल आता है, तो ये याद रखने से देखिए क्या फ़ायदा होता है, इसको हम क्वेश्चन के थ्रू समझते हैं। ओके, तो आप यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन देख रहे हो, आर्टिकल ऑफ सुप्रीम कोर्ट पूछा गया है, और ये तीनों जो क्वेश्चंस है ना एसएससी में पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर्स। तो आप देखिए आर्टिकल क्या है, one twenty four, two forty one, two fourteen, four twelve. अब आप देखिए अगर आप सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल भूल भी जाते हैं ना, तो आपको कैसे याद रखना है, आपको पता है ना सुप्रीम कोर्ट क्या है, एक सेंट्रल की बॉडी है। सेंट्रल का आर्टिकल क्या होता है, फिफ्टी टू से वन फिफ्टी वन होता है। ओके, फिफ्टी टू क्या होता है, हमारे प्रेसिडेंट होते हैं। ओके, तो इससे तो अभी हम आगे पढ़ेंगे। तो आप देखिए यार क्या था, मुझे याद ही नहीं आ रहा। तो आपने देखा अच्छा वन ट्वेंटी फोर है, सब तो एक जैसे ही ऑप्शन है, है ना, बस आगे पीछे कर दिया है। तो आप देखिए बी टू फोर्टी वन, तो यार टू फोर्टी वन तो हो ही नहीं सकता, ये तो इससे बिल्कुल बाहर है। टू फोर्टीन भी नहीं हो सकता, चार सौ बारह भी नहीं हो सकता, तो बस कौन सा आर्टिकल बचा, फिर वन ट्वेंटी फोर हो गया। तो अगर आपको याद भी नहीं है तो आपने अपने जनरल आइडिया से बाकी तीनों ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिए, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा वन ट्वेंटी फोर, राइट। अब सेकंड क्वेश्चन देखिए, आर्टिकल ऑफ अटॉर्नी जनरल पूछा है, ए है seventy six, one seventy six, one fifty six, eighty six. Okay, अब अटॉर्नी जनरल भी क्या है, किसके अंडर आएगा? सेंट्रल एंड इट्स बॉडी। तो फिर से आर्टिकल कैसे याद रखा हमने? 52 से 151 होता है सेंट्रल एंड इट्स बॉडी। तो अटॉर्नी जनरल तो 76, हाँ ये ऑप्शन हो सकता है। 176 नहीं, ये तो इससे बिल्कुल बाहर है। 156 ये भी नहीं हो सकता। 86 ये भी हो सकता है। ओके, तो easily option B and option C जो है वो क्या हो गए? एलिमिनेट हो गए। तो बचा क्या? 76 और 86 बचा। ठीक है, तो अटॉर्नी जनरल अभी हम आगे पढ़ेंगे, तो अटॉर्नी जनरल का हम आर्टिकल क्या याद रखेंगे कि अटॉर्नी जनरल को हर क्षेत्र की जानकारी होती है, तो हर क्षेत्र 76 तो 76 हो जाएगा। ओके, ट्रिक से, और 86 हमारा ये भी कैंसिल, राइट। थर्ड क्वेश्चन है article of state legislative council यानी कि विधान परिषद का आप पूछा है। तो देखिए विधान परिषद किससे रिलेटेड है? स्टेट से रिलेटेड है, स्टेट एंड इट्स बॉडी। तो बस स्टेट के आर्टिकल किससे शुरू हो गए थे? तो स्टेट के आर्टिकल्स जैसे ही सेंट्रल के खत्म हुए तो 152 से लेके 237। ओके, तो ये हमारे पास जनरल आइडिया है। तो देखिए 169 नहीं, 169 हाँ 169 हो सकता है, 149 नहीं यार ये नहीं हो सकता, 139 नहीं, 129 नहीं। तो बस ये तीनों ऑप्शन भी इजीली कैंसिल हो गए और ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। ठीक है, तो टिप वन ये है कि आपको जनरल आइडिया होना चाहिए कि कौन सा आर्टिकल किसके बाद आता है, और जो मैंने आपको अभी फर्स्ट पेज बताया वही आपको ध्यान रखना है। ओके, आप लोग बहुत बार पढ़ भी चुके होंगे, बट जो पहली बार, कई सारे स्टूडेंट्स होंगे जो पहली बार पढ़ रहे हैं ना, तो उनको आपको ऐसे ही याद करना है जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ। बहुत ईजिली आपको सारे articles याद हो जाएंगे जितने भी Important articles हैं। ओके, तो अब हम चलते हैं अपने मेन पॉइंट पे। अब आप देखिए आर्टिकल 1 से लेके 4 तक किसकी बात की गई है? यूनियन एंड इट्स टेरिटरी यानी कि संघ और उसके राज्य क्षेत्र। ठीक है, तो किसकी बात की गई? हमारे भारत की बात की गई, और भारत के जो क्षेत्र है स्टेट्स है उसकी बात की गई। तो आर्टिकल 1 में क्या बात किया गया है? India is a union of states. Okay, तो क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है ना कि भारत किसमें भारत की बात की गई है, कौन से आर्टिकल में? तो आर्टिकल 1 में, क्योंकि हम भारत ही में ही तो पढ़ रहे हैं, भारत का ही तो पढ़ रहे हैं, तो आर्टिकल 1 भारत के लिए तो होगा, तो आर्टिकल 1 हो जाएगा इंडिया से रिलेटेड और उसके स्टेट। सेकेंड आर्टिकल है आर्टिकल 2 क्या कहता है? Admission and establishment of the new state, नए राज्य का प्रवेश और स्थापना। ओके, अब देखिए क्या हुआ, नए राज्य को आपने बना दिया और उसका स्थापना कर दिया। ठीक है, पहले तो आप भारत लेके आए, भारत में आप नए राज्य बनाएंगे, तो नए राज्य बनाएंगे तो आर्टिकल 2 हो गया। तीसरा क्या है? Formation of new states and alteration of area. अब नए राज्यों का गठन यानी कि जो ऑलरेडी आप राज्य बना चुके हैं आर्टिकल 2 में, उसी में से अगर आप और राज्य बनाना चाहते हैं, उसको उसी राज्य में से तोड़ के और राज्य बनाना चाहते हैं, तो वो भी आप राज्य बना सकते हैं, और कितना क्षेत्र कौन से स्टेट को जाएगा वो भी आप डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, चेंज कर सकते हैं, बना सकते हैं, क्षेत्र को डिवाइड कर सकते हैं। ओके, सो आर्टिकल 1 में किसकी बात की गई? भारत की बात की गई और उसके यूनियन ऑफ स्टेट्स की बात की गई। दूसरे में क्या बात किया गया ना कि चलो अब भारत बन गया, अब भारत में स्टेट्स बनाएंगे, सो नए राज्यों का प्रवेश किया गया और उसकी स्थापना की गई। ओके, आर्टिकल 3 में क्या किया गया कि ठीक है, जो हमने राज्य बनाए ना, अब उसी में ही नए राज्य भी हम बना सकते हैं, तो नए राज्यों का गठन भी कर दिया और कुछ क्षेत्रों में भी परिवर्तन कर दिया। ऑब्वियसली जब नए राज्य बनेंगे उसी राज्य में से तो कुछ क्षेत्र भी अलग हो जाएंगे, तो क्षेत्रों का परिवर्तन कर दिया गया। ठीक है, इसलिए समझ में आ गया होगा, कोई इसमें बिल्कुल टिपिकल वाली चीज़ नहीं है।
आर्टिकल पाँच से ग्यारह क्या कहता है? सिटीजनशिप कहता है, यानी कि नागरिकता की बात हो रही है। अब आप देखिए, भारत हो गया, भारत में राज्य बन गए, अब उस राज्य में रहेगा कौन? हम ही लोग तो रहेंगे, हमारे लिए तो हो रहा है सारा काम, तो सिटीजनशिप रहेगा। तो आर्टिकल पाँच क्या कहता है कि citizenship at the commencement of the constitution, संविधान के प्रारंभ में नागरिकता, तो नागरिकता की बात की गई आर्टिकल फाइव में, बस आपको ये याद रखना है, ठीक है। आर्टिकल सिक्स में क्या कहा गया? Right of citizenship of a certain person who has migrated to India from Pakistan. अब आप देखिए, भारत का जब बंटवारा हो गया था तो सबसे पहले बात की गई कि अब सबको नागरिकता दी जाएगी भारत के लोगों को, ठीक है। बंटवारे के बाद कुछ लोग पाकिस्तान से भी आए तो उनको भी नागरिकता देने की बात की गई। तो एक निश्चित व्यक्ति के नागरिकता के आधार जो पाकिस्तान से भारत में प्रवेश जिसने किया है, ठीक है, तो जिसने भारत में प्रवेश किया है उनको नागरिकता देने की बात की गई। ओके, सो आर्टिकल फाइव में किसकी बात की गई? सिर्फ नागरिकता की, ठीक है। अब जो नागरिक होते हैं ना, उन्हें कुछ कहना रहता है तो हाथ उठाते हैं, और हाथ में कितनी उंगलियां होती हैं? पाँच, तो आर्टिकल पाँच हो जाएगा। इसके बाद जस्ट नीचे जो पाकिस्तान से लोग आए उनका जो प्रवेश हुआ, ठीक है, उनको फिर नागरिकता देने की बात की गई, तो पाकिस्तान से रिलेटेड हो जाएगा आर्टिकल सिक्स वाला। ओके, याद हो गया होगा, राइट। नेक्स्ट है फंडामेंटल राइट्स। Okay, so fundamental rights के आर्टिकल कहाँ से शुरू होते हैं? बारह से लेके पैंतीस होते हैं, ये आप लोगों को पता भी होगा, बारह से पैंतीस, ठीक है। अब देखिए ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स होता है, तो बस उससे एक कम है थर्टी फाइव, तो ट्वेल्व से लेके थर्टी फाइव है फंडामेंटल राइट्स। ओके, अब देखिए पहले सात फंडामेंटल राइट्स से राइट टू प्रॉपर्टी भी था, बट राइट टू प्रॉपर्टी को हटा दिया और उसको कानून में डाल दिया गया है। तो अब हमारे पास सिर्फ कितने articles बचे? अब हमारे पास सिर्फ सिक्स articles ही बचे हैं। ओके, तो देखिए आर्टिकल फोर्टीन से अट्ठारह क्या कहता है? राइट टू इक्वलिटी की बात करता है, यानी कि समानता का अधिकार, ठीक है। आर्टिकल उन्नीस से बाईस क्या करता है? राइट टू फ्रीडम की बात करता है, स्वतंत्रता का अधिकार। ओके, आर्टिकल तेईस से चौबीस क्या बताता है? राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, यानी कि अगर आपका शोषण हो रहा है तो शोषण के खिलाफ अधिकार, ठीक है। आर्टिकल पच्चीस से अट्ठाईस क्या कहता है? Right to freedom of religion, यानी कि धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। आर्टिकल ट्वेंटी नाइन से थर्टी क्या कहता है? कल्चरल एजुकेशनल राइट, यानी कि सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार। आर्टिकल थर्टी टू क्या कहता है? राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, यानी कि संवैधानिक उपचार का अधिकार, ठीक है। तो ये छह articles आपको याद रखने हैं। ओके, पहला आता है इक्वालिटी, फिर आता है फ्रीडम, फिर आता है एक्सप्लॉइटेशन, फिर आता है फ्रीडम ऑफ रिलीजन, फिर आता है एजुकेशनल, फिर आता है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। तो अब हमें कैसे याद रखना है? Right to equality, right to freedom, right against exploitation, right to freedom of religion, cultural and educational right, right to constitutional remedies. देखिए फंडामेंटल राइट हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं, आप लोग को याद भी होगा, बट कौन सा पहले आ जाता है, कभी कभी कंफ्यूजन हो जाती है ना, तो कैसे याद रखना है, बस आपको इसके एब्रीविएशन उठाना है। अब देखिए राइट टू इक्वालिटी की बात हो रही है तो इक्वालिटी यानी कि ई, राइट टू फ्रीडम यानी कि ई एफ हो गया, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, एक्सप्लॉइटेशन यानी कि E, right to freedom of religion यानी कि E F, cultural and educational right, तो या तो आप सी जोड़ लो या तो ई जोड़ लो, तो हम याद रखेंगे ई से ही क्योंकि बाकी भी ई से हैं। And right to constitutional remedies यानी कि रेमेडी यानी कि ई आर। तो आप ये देखिए ई एफ और ई एफ ईजिली याद रहेगा, ई के बाद एफ ही आता है, फिर लास्ट में आ जाएगा हमारा ई आर। रेमेडी तो हम किसी भी चीज़ की बाद में ही करेंगे ना, जब हम पूरा देख लेंगे क्या प्रॉब्लम हो रही है, कैसे हो रही है, उसके बाद ही तो हम लोग रेमेडी उपचार करते हैं, तो आर वाला हो जाएगा लास्ट में, ठीक है। तो ई से क्या हो गया, इक्वालिटी, यानी कि सबसे पहले बात की जाएगी समानता। ओके, सबसे पहले हम यही तो चाहेंगे कि सबको समान अधिकार मिले, तो समान यानी कि इक्वालिटी, तो ई से क्या हो जाएगा इक्वालिटी, फिर हो जाएगा एफ यानी कि फ्रीडम। ओके, तो जब हमें समान अधिकार मिलेंगे उसके बाद ही तो हम फ्रीडम का सोच सकते हैं, है ना। तो फ्रीडम हो जाएगा सेकंड नंबर पे, यानी कि इक्वालिटी के बाद आता है फ्रीडम। इसके बाद आता है एक्सप्लॉयटेशन। एक्सप्लॉयटेशन मतलब क्या हो गया, अगर आपका शोषण करा जा रहा है तो उसके पास भी आपको अधिकार है, तो शोषण यानी कि एफ, ठीक है। फिर आ जाता है फ्रीडम ऑफ रिलीजन। ओके, अब देखिए किसकी बात हो रही है फिर से, फ्रीडम ऑफ रिलीजन, तो फ्रीडम किसकी, रिलीजन की। तो अब हमें चाहिए फ्रीडम चाहिए भाई रिलीजन की। ओके, तो एक तो हमारा नॉर्मल फ्रीडम हो गया, दूसरा फ्रीडम हो गया हमारा रिलीजन से रिलेटेड, ठीक है। अगला देखिए कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, तो कल्चरल और एजुकेशनल राइट फिर से ई और आर से हो जाएगा रेमेडी, ठीक है। आई होप समझ में आ गया होगा और याद भी हो गया होगा। अब आप देखिए आर्टिकल 14 से 18 में ना कितने आर्टिकल आते हैं, 5 आर्टिकल आते हैं। कितने आते हैं, 5 आर्टिकल। ओके, आर्टिकल 19 से 22 में कितने आते हैं, तो जब आप काउंट करोगे तो कितना आएगा, 4 आएगा, ठीक है। आर्टिकल 23 से 24 में कितने आते हैं, इसमें भी आते हैं 2 आर्टिकल, 23 24 दो ही है। 25 से 28 में कितने आते हैं, 4 आर्टिकल। 29 से 30 में कितने आते हैं, 2। लास्ट वाला आर्टिकल है 32 यानी कि 32। ओके, तो अब आप देखिए, इसलिए हमें याद रखना है कि कितने बीच में किसके कितने आर्टिकल आते हैं, ताकि हम अगला वाला आर्टिकल का नंबर ना भूलें, ठीक है। तो आपने शुरुआत की 14 से, तो आपको पता है हाँ यार 5 आर्टिकल आते हैं, तो 14, 15, 16, 17, 18, ठीक है। तो 18 तक हो गए राइट टू इक्वालिटी। इसके बाद आपने देखा कि 5 4, तो 4 आते हैं फ्रीडम वाले में, तो 19, 20, 21, 22, ठीक है। तो ये हो जाएगा फ्रीडम वाला। इसी तरीके से बाकी भी हो जाएगा। तो बस कुछ नहीं, देखिए 5 4 2 4 2 1, इसको आप 3 बार बोलोगे याद हो जाएगा। 5 4 2 4 2 1, 5 4 2 4 2 1। हिंदी में बोलना है क्योंकि हिंदी में ही हमें tricks भी याद रहती हैं और इसलिए हम कोई भी चीज़ याद भी कर सकते हैं, ठीक है। तो 5 4 2 4 2 1, 5 4 2 4 2 1, तो 5 के बाद 4, 4 के बाद फिर 2, फिर 2 4, फिर 2 1, ठीक है। तो ये, ये articles, इतने इतने articles होते हैं इन articles के बीच में, ठीक है। आई होप याद हो गया होगा। अब हम चलते हैं अपने मेन articles यानी कि आर्टिकल 14 क्या कहता है। अब इसको हम थोड़ा इलाबोरेट करेंगे, कैसे हमें याद रखना है। आर्टिकल 14 देखिए, ये क्या बताता है, इक्वालिटी बिफोर द लॉ, यानी कि कानून के समक्ष हर लोग समान है, ठीक है, सब लोग समान है कानून के समक्ष, यही कहा जाता है ना, ठीक है। तो आर्टिकल 14 समान। अब आप देखिए जब हम लोग 14 होते हैं, टीन, 14 यानी कि टीन, तो जब तक हम लोग टीन रहते हैं ना, 14 तक सब बच्चे होते हैं, तब तक हर एक बच्चा समान होता है ना, हर एक बच्चा वही हरकतें करता है, है ना, समान भी होता है। तो बस आर्टिकल 14 में की गई है equality before the law. Okay, article 15 देखिए, prohibition of discrimination on the grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ।
अब धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव निषेध है, यानी कि अगर आप मेनली सब रंग देख के करते हैं ना, अरे ये देखो कितना काला सा है, अरे ये देखो कितना गोरा सा है, तो लोग भेदभाव करते हैं ना। तो पंद्रह में क्या कहा गया है कि पंद्रह नहीं, बिल्कुल आपको भेदभाव नहीं करना है, चाहे कोई कैसा भी हो। ओके, तो अब पंद्रह से देखिए क्या साउंड आ रही है, पंद्रह, पंद्रह, डरा यानी कि डरा, तो लोग डर जाते हैं ना। अब देखिए मान लीजिए आपका कोई भी कलर हो, ठीक है, आपके सामने वाला आपसे और गोरा आ गया तो थोड़ा सा इनसिक्योरिटी फील हो जाती है, क्योंकि सोसाइटी ही ऐसी बन चुकी है, ठीक है। तो बस यही कहा जा रहा है कि धर्म, नस्ल, जाति, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर बिल्कुल भी आपको भेदभाव नहीं करना है। पंद्रह डरा, बिल्कुल भी डरना नहीं है, चाहे कोई किसी भी कलर का हो, ठीक है। याद हो गया होगा पंद्रह वाला किससे रिलेटेड है कि कोई किसी भी रंग का हो, यानी कि किसी भी जाति का हो, कैसा भी दिखता हो, उसके बेसिस पे आपको बिल्कुल भी भेदभाव नहीं करना है। ओके, आर्टिकल है sixteen, equality of opportunity in matters of public employment, यानी कि सार्वजनिक रोजगार के मामलों में अवसर की समानता। अब देखिए सोलह लिखा है ना, तो सोलह में ना ये कहा गया है कि आपको अवसर दिए जाएंगे रोजगार के, कोई आपको रोक नहीं सकता, ठीक है। तो सोलह से आप याद रखिए, सोलह यानी कि सुबह, सुबह सुबह उठा जा, जा उठा जाता है ना रोजगार के लिए, सब लोग सुबह उठते हैं रोजगार के लिए, है ना, नौकरी पे जाते हैं, तो बस सोलह यानी कि सुबह, सोलह को रिलेट कर दिया सुबह, और सुबह सुबह उठते हैं रोजगार के लिए, तो रोजगार वाले से रिलेटेड है आर्टिकल सोलह, ठीक है। यानी कि आपको रोजगार के अवसर दिए जाएंगे, कोई भी आपसे भेदभाव इसके बेसिस पे नहीं किया जाएगा, राइट। आर्टिकल सेवनटीन देखिए, ये क्या कहता है, एबोलाइजेशन ऑफ द अनटचेबिलिटी, अस्पृश्यता का अंत, यानी कि कहते हैं ना छुआछूत, है ना, कहते हैं अरे दूर हट, पहले से बहुत होता था ना, तो आप किसी के साथ छुआछूत वाला बिहेव नहीं कर सकते, नहीं मुझे टच मत करो, दूर रहो मुझसे, है ना, बिल्कुल नहीं कर सकते। तो आप देखिए आजकल क्या होता है ना कि कोई किसी को टच कर दे तो सत्रह से लेट करना है, सत्रह यानी कि खतरा। अब कोई आपको टच कर दे गलती से भी तो जैसे खतरे जैसा फील होने लगता है ना कि लो खतरे जैसे आप कहीं मान लो ऑटो में बैठे हो, कोई किसी की बॉडी आपकी गलती से टच हो गई तो कैसा लगता है यार लो, खतरा जैसा फील होने लगता है। ओके, तो अस्पृश्यता यानी कि किसी को स्पर्श कर दिया आपने या गलती से किसी ने आपको स्पर्श कर दिया तो क्या लगता है, खतरे जैसा फील होता है। तो सत्रह खतरा, तो आर्टिकल सेवनटीन जो है किससे रिलेटेड है, अस्पृश्यता यानी कि अनटचेबिलिटी से, ठीक है भाई, खतरा है टच मत करना। मान लो कोई बॉम्ब भी रखा है, ऐसे भी ध्यान रख सकते हो आप, बॉम्ब रखा है, कहते हैं ना भाई टच मत करना, इसमें खतरा लग रहा है। ओके, तो आर्टिकल सेवनटीन यानी कि खतरा किससे, टच करने से, तो अनटचेबिलिटी। ओके, आर्टिकल एटीन देखिए, एबोलाइजेशन ऑफ टाइटल्स यानी कि उपाधियों का उन्मूलन, ठीक है, उपाधियों का अंत कर दिया गया। अब कुछ लोग देखिए बहुत सारी उपाधियां रख लेते थे ना, महाराजा अधिराज, तो इससे इक्वालिटी नहीं दिखती थी। क्या इक्वालिटी दिखती थी क्या? ओके, लॉर्ड रख लेते थे तो सब कुछ खत्म कर दिया, क्योंकि उपाधियां थी खटारा, है ना, उपाधियां फालतू की थी खटारा, तो खटारा अठारह, तो अठारह में क्या किया गया, टाइटल्स को हटा दिया गया, टाइटल्स अब रखना ही नहीं है, सब समान है। ओके, आई होप समझ में आ गया होगा और याद भी हो गया होगा, राइट। नेक्स्ट देखिए आर्टिकल है उन्नीस, freedom of speech and expression, इनकी भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। कैसे याद रखना है, आर्टिकल उन्नीस की बात हो रही है, तो जैसे ही बच्चे एटीन तक होते हैं ना ट्वेल्थ क्लास में, तो एटीन के जैसे ही बाहर आते हैं, कॉलेज लाइफ जाते हैं नाइनटीन, तो उनके पास फ्रीडम आ जाती है बोलने की, तो स्पीच बोलने की फ्रीडम आ गई है ना, तो वो आप सोचते हैं अब मैं कुछ भी बोलूँगा, अब तो मैं बड़ा हो गया, अठारह के आते ही बात कहते हैं ना अब तो मैं बड़ा हो गया, तो उनके पास अधिकार आ जाता है स्पीच एंड एक्सप्रेशन का। ओके, तो आर्टिकल उनतीस किससे जुड़ा है? भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से, ठीक है, नाइनटीन। नेक्स्ट है आर्टिकल ट्वेंटी वन, और आर्टिकल ट्वेंटी वन जो है वो है protection of life and personal liberty. अब देखिए आर्टिकल ट्वेंटी वन है बहुत इंपॉर्टेंट, यानी कि जीवन की सुरक्षा और व्यक्तिगत स्वतंत्रता, और इसको क्या कहा जाता है ना, जीने का अधिकार भी आप ऐसे याद रख लिए कि आप किसी जीने का अधिकार नहीं छीन सकते, है ना, उसको फ्रीडम है जीने का। ओके, तो protection of life and personal liberty. अब देखिए इक्कीस लिखा है ना, तो इक्कीस का कैसे याद रखना है, इक्कीस यानी कि किस, ठीक है। तो हमारे लिए, हमारे जीने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या होती है, हमारी माँ होती है ना। तो हम बहुत परेशान हैं, माँ ने आके एक किस कर दिया तो बस जैसा लगता है कि वाओ, माँ ने किस कर दिया, सारे दुख भूल जाते हैं, फिर जीने की एक चाह जागृत हो जाती है ना, फिर तो जागृत हो जाती है जीने की चाह, यानी कि लाइफ में फिर सब कुछ अच्छा लगने लगता है माँ के एक किस से। तो इक्कीस यानी कि किस, तो आर्टिकल ट्वेंटी वन जो है वो जीने के अधिकार से रिलेटेड है। ओके, समझ में आ गया होगा, याद भी हो गया होगा। अब देखिए आर्टिकल ट्वेंटी वन ए आता है इसमें। अब देखिए जहाँ भी आपको ए बी सी दिखे ना, तो इट मीन्स इसमें अमेंडमेंट करके जोड़ा गया है, कुछ संशोधन किया है इस आर्टिकल में। ओके, और कहीं जगह नहीं बची तो उसको यहाँ पे डाल दिया, तो ऐसे हमें ध्यान रखना है। तो आर्टिकल ट्वेंटी वन है किससे related, right to education for children of six to fourteen years. अब देखिए क्योंकि हम बात कर रहे हैं protection of life and personal liberty, अब पर्सनल क्या है, हमारा एजुकेशन भी है ना, तो बस इक्कीस यानी कि इक्कीस ए, तो इक्कीस ए में क्या कहा गया है कि किसी भी बच्चे का आप एजुकेशन आप नहीं छीन सकते, उसको पढ़ने का पूरा अधिकार है। तो एजुकेशन का आर्टिकल रखा गया छः से चौदह वर्ष, ठीक है। तो हर एक बच्चा जीना चाहता है और माँ अपने बच्चों को बहुत प्यार करती है, किस करती है, तो छः से चौदह तक जब तक बच्चा टीन है ना, ऐसे याद रखना है, जब तक बच्चा फोर्टीन यानी कि टीन है तब तक उसको पूरा अच्छे से पढ़ने का अधिकार है। तो आर्टिकल ट्वेंटी वन ए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से कि right to education for children of six to fourteen years किससे रिलेटेड है, तो ये आर्टिकल ट्वेंटी वन ए से रिलेटेड है। बच्चों को शिक्षा का अधिकार दिया है, छः से चौदह साल तक के बच्चों को कंपलसरी है बिल्कुल शिक्षा, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। आर्टिकल ट्वेंटी थ्री देखिए, prohibition of traffic in human beings and force labour, मानव यातायात और जबरन श्रम का निषेध, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया ना कि आप बच्चों से ह्यूमन ट्रैफिकिंग नहीं करा सकते, ठीक है, आप उनको ज़बरदस्ती फोर्स नहीं कर सकते काम करने के लिए। तो आर्टिकल तेईस, अब देखिए ह्यूमन की बात हो रही है तो एक तरीके से आप याद रखिए human trafficking, okay, human trafficking होता है ना बहुत ज़्यादा, तो देखिए ह्यूमन ट्रैफिक से रिलेट करना है आपको ट्रैफिक, ओके। तो ट्रैफिक जब लगता है ना तो लाइन से गाड़ियाँ लग जाती हैं, लाइन से यहाँ गाड़ियाँ लग गई, एक के पीछे एक दो तीन, लाइन से गाड़ियाँ लगती गई, ठीक है। तो बस तेईस यानी कि तेईस ट्रैफिक, तो ट्रैफिकिंग हो जाएगा। अब देखिए एक का ना तो एक तो कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हमने क्या पढ़ा था, आर्टिकल होते कहाँ से, बारह से पैंतीस तक होते हैं, तो एक वाला तो कोई सवाल ही नहीं उठता। तो वही मैंने आपको बताया ना जनरल आइडिया कैसे रिलेट करना है, तो बस तेईस से हो जाएगा, ट्रैफिक लग गया भाई, एक के पीछे एक गाड़ियाँ खड़ी हो गई, एक खड़ी हुई, दो खड़ी हुई, तीन खड़ी हुई, फिर उसके तो भाई लाइन ही लग गई। ट्रैफिक में ऐसा होता है। तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग से रिलेटेड कौन सा आर्टिकल है, आर्टिकल ट्वेंटी थ्री, ओके।
आर्टिकल 24 देखिए, prohibition of working of children under the age of 14 in factories and mines, यानी कि कारखाना या खान वगैरह जो है, जो बच्चे हैं चौदह साल तक के, उनको बिल्कुल भी उसमें काम नहीं कराया जाएगा, ठीक है। कारखाने में आप बच्चों से काम नहीं करा सकते। डायरेक्ट मैं बोलूँ तो एक तरीके से चाइल्ड लेबर यानी कि बाल श्रम की बात की गई है यहाँ पे, ठीक है। तो बच्चों से आप बाल श्रम नहीं करा सकते। आर्टिकल है चौबीस, ठीक है। तो चौबीस देखिए, जब आप बच्चों से शोषण कराएंगे, ज़बरदस्ती उनको कारखानों में काम करा रहे हैं, तो ऑब्वियसली जो बच्चे होते हैं वो पढ़ना चाहते हैं, तो उनको कोई चॉइस नहीं दी जा रही। उनको चॉइस क्या है कि कारखाने में काम करो, है ना, तो चॉइस नहीं दी जा रही। तो यही कहा गया है कि बच्चों को चॉइस दो, चौबीस, तो बच्चों से बाल श्रम नहीं कराना है, ठीक है। अब बाल श्रम कराओगे तो उनकी चॉइसेस खत्म हो जाएंगी ना, तो चॉइस चौबीस, तो चौबीस में किसकी बात की गई है, बाल श्रम की बात की गई है। डायरेक्ट आपको ऐसे याद रखना है, ओके। अगला है आर्टिकल 25, और आर्टिकल 25 है freedom of conscience and free profession, practice and propagation of religion, अंतःकरण की स्वतंत्रता और धर्म के स्वतंत्र व्यवसाय, आचरण और प्रचार प्रसार की स्वतंत्रता, ठीक है। अब आप देखिए, इसका मतलब ये हो गया कि कोई भी इंसान अपने धर्म का प्रचार प्रसार कर सकता है, ठीक है। किसमें बात की गई, आर्टिकल 25 में। तो 25 से कैसे रिलेट करना है, 25 यानी कि 25 पंछी, ठीक है। अब आप देखिए पंछी वगैरह जो होते हैं ना, क्या उनका कोई धर्म होता है? नहीं, पंछियों का कोई भी धर्म नहीं होता, ठीक है, कोई धर्म नहीं होता। तो पंछी 25, तो रिलेट करना है आपका, पंछी का कोई धर्म नहीं होता। तो 25 में बात की गई है धर्म की, यानी कि धर्म की स्वतंत्रता है कि आप कौन सा धर्म अपनाते हैं, प्रचार प्रसार कर सकते हैं, पूरी स्वतंत्रता है। तो 25 से बस आपको ध्यान रखना है, 25 यानी कि पंछी, और पंछी किसी धर्म को नहीं मानते, सब एक बराबर, ओके। सो किससे रिलेटेड है, 25 धर्म से रिलेटेड है, ठीक है। आर्टिकल 26 देखिए, freedom to manage religious affair, धार्मिक मामलों के प्रबंधन की स्वतंत्रता, ओके। अब धार्मिक मामले जो है ना, अब आप चाहते हो कि मैं कुछ अपना धार्मिक आयोजन करना चाहता हूँ तो मैं उसको आयोजन कर सकता हूँ, ठीक है, मेरे पास स्वतंत्रता है कि मैं उसको मैनेज कर सकूँ, ओके। तो धार्मिक को मैनेज करने के लिए आर्टिकल कौन सा है, 26। तो कैसे रिलेट करना है, देखिए धार्मिक मामले में अगर आप कोई प्रबंधन करना चाहते हैं, ओके, कोई आयोजन करना चाहते हैं अपने रिलीजन से रिलेटेड, तो मनी लगेगा ना, तो मनी आप कैसे निकालोगे, चाबी लगा के, तो चाबी 26, ठीक है। तो धर्म के लिए मैनेज करने के लिए आपको पैसा चाहिए, पैसा निकालोगे चाबी लगा के, तो चाबी 26, तो आर्टिकल 26 हो जाएगा, ठीक है। ऐसे याद रखना है। आर्टिकल 27 देखिए क्या है, freedom as to pay taxes for promotion of any particular religion, किसी विशेष धर्म के प्रचार के लिए करों का भुगतान करने की स्वतंत्रता। आर्टिकल 27 की बात हो रही है, यानी कि कोई विशेष धर्म है, ठीक है। अब इसमें आपके पास छूट है कि आप लोगों से चंदा इकट्ठा कर सकते हो, ठीक है। तो बस आपको कैसे याद रखना है, 27 लिखा है ना, 27, तो 27 तो हम घर घर जाते हैं ना, कभी कभी कहते हैं यहाँ आयोजन होने वाला है, यहाँ पंडाल लगने वाला है दुर्गा जी का, तो आपको चंदा देना पड़ेगा, तो कुछ आप दान पुण्य कर दीजिए। तो यही कहते हैं ना कि दो सात बोलते हैं ना, दो सात दो हमारा दुर्गा पंडाल लगाने में, दो सात, तो ऐसे याद रखना है आपको, दो सात यानी कि दो सात। तो दो सात में क्या कहा गया है आर्टिकल में कि आप अपने धर्म के प्रचार के लिए लोगों से पैसे भी इकट्ठा कर सकते हो, ठीक है। आपके पास स्वतंत्रता है, अगर लोग आपकी इच्छा अनुसार अपने इच्छा अनुसार दे रहे हैं तो आप ले सकते हो, ठीक है। तो दो सात यानी कि सात दो किस चीज़ के लिए, धर्म का प्रचार करने के लिए और पैसे देने के लिए, यानी कि चंदा इकट्ठा करने के लिए, ठीक है। समझ में आ गया होगा।
आर्टिकल 28 है, क्या लिखा है? Freedom from attending religious instruction, ठीक है। कुछ शिक्षण संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक पूजा में भाग लेने की स्वतंत्रता है। अब देखिए 28 लिखा है तो आप इसे जनरली ऐसे याद रखिए, क्योंकि हमने वो 26 में बात की, धर्म की बात की 25 में, ठीक है। 26 में बात किया गया कि आप प्रबंध कर सकते हो। 27 में क्या कहा गया कि आप अपने धर्म के लिए ना पैसे भी इकट्ठा कर सकते हो लोगों से, चंदा वगैरह। आर्टिकल 28 में क्या कहा गया कि कुछ शिक्षण संस्थानों में धार्मिक शिक्षा देने का भी स्वतंत्रता है, जैसे कि मदरसा वगैरह होते हैं वहाँ पे पढ़ाया जाता है, तो ऐसे आपको याद रखना है। और पहले जैसे गुरुकुल होते थे ना, धर्म की शिक्षा दी जाती थी, तो आर्टिकल 28 में कहा गया है कि आपको स्वतंत्रता है, आप वो रिलीजियस मीटिंग्स जो है, स्कूल्स हैं और शिक्षा है उसको अटेंड कर सकते हो, ठीक है, स्वतंत्रता है पूरी पूरी, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट जो है आर्टिकल 29, protection of interest of minorities, यानी कि अल्पसंख्यक के हितों का संरक्षण, ठीक है। अब अल्पसंख्यक मतलब क्या हो गया, कम लोग हो गया, उनके हितों की संरक्षण की बात की गई है, प्रोटेक्शन की, इसे कैसे याद रखना है। अब देखिए आर्टिकल 29 है और 29 जो है वो खुद में ही क्या है, अल्प है ना, 29 फरवरी होता है ना, 29 फरवरी कभी कभी आता है, यानी कि बिल्कुल अल्प है, तो अल्प यानी कि अल्पसंख्यक यानी कि माइनॉरिटीज, तो आर्टिकल 29 हो जाएगा। नेक्स्ट है आर्टिकल 30, और आर्टिकल 30 में कहा गया है right of minorities to establish and administration educational institution, अल्पसंख्यकों का शैक्षणिक संस्थान की स्थापना और प्रशासन का अधिकार, ठीक है। तो 29 में हमने पढ़ा कि अल्पसंख्यकों की जो राइट्स है उसकी बात की गई है संरक्षण की। इसके बाद क्या कहा गया कि उनके पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड है ना, तो शैक्षणिक संस्थान जो है, तो बस जस्ट इसके नीचे वाला आर्टिकल है 30, ठीक है, तो याद रखना है। नेक्स्ट है आर्टिकल 32, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, gives the right to individual to move to the Supreme Court and empowers the Supreme Court to issue writ, okay. तो इसका मतलब ये हो गया कि जितने भी अभी हमने ऊपर articles पढ़े, अगर आपको ये लगता है कि आपके इन अधिकारों को एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है तो आप सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हो, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट के पास ये अधिकार होता है कि वो रिट इशू कर सकता है, ठीक है। तो इसके बारे में मैं अभी आपको आगे बताऊंगी at the end of the video, okay. अब देखिए जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के पास ये अधिकार है ना, इसी तरीके से हाई कोर्ट जो है उसके पास भी रिट जारी करने का अधिकार है, और कौन से आर्टिकल के थ्रू, तो आर्टिकल 226 के थ्रू, ठीक है। तो 32 है सुप्रीम कोर्ट के पास रिट जारी करने का अधिकार, 226 है हाई कोर्ट का, उसे अभी हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो 32 से कैसे याद रखना है, आप देखिए 32 लिखे हैं तो 32 यानी कि हमारे 32 दांत, और जब दांतों में दर्द होता है ना बत्तीसों, तो डॉक्टर के पास जाते हैं उपचार कराने, तो यही है हमारा आर्टिकल 32 उपचार से रिलेटेड कि सुप्रीम कोर्ट ना फिर हमारे साथ जो एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है उसका उपचार करेगा, ओके। तो उपचार करने के लिए क्या करता है, वो रिट जारी करता है 5 तरीके की, जिसको हम अभी आगे पढ़ेंगे, ओके। तो ये आपको याद रखना है, सारे articles बहुत अच्छे से मैंने आपको बताए, ठीक है, जितने भी फंडामेंटल राइट्स हैं आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं आर्टिकल 36 से लेकर 51, जो है directive principle of state policy, जिसे नीति निर्देशक तत्व भी कहते हैं। अब देखिए ये कहाँ से शुरू है, आर्टिकल 36 से 51। तो फंडामेंटल राइट्स के बाद क्या आया, फंडामेंटल राइट्स के बाद आया हमारा डायरेक्टिव प्रिंसिपल, ओके। अब देखिए आर्टिकल 36 में क्या है, कुछ नहीं, जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है इनकी डेफिनेशन दे रखी है, ओके। 38 में क्या है, देखिए promote the welfare of the people, लोगों के कल्याण को बढ़ावा देना। और इसी आर्टिकल से क्वेश्चन आता है कि आर्टिकल 38 क्या है, वेलफेयर ऑफ द पीपल की बात की जाती है या क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि लोगों के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए किस आर्टिकल में बात की गई है, तो आर्टिकल 38 है। अब आप देखिए कैसे याद रखना है, कल्याण की बात हो रही है ना, तो अगर कोई भी इंसान समाज में कल्याण करना चाहेगा ना तो उसको बिल्कुल अड़ना पड़ेगा। अड़ना मतलब उसको ज़िद्दी होना पड़ेगा, तभी वो कल्याण कर सकता है। तो बस आपको ऐसे याद रखना है कि अगर कोई किसी का कल्याण करना चाहता है तो उसको समाज के सामने अड़ना पड़ेगा। तो अड़ अड़तीस, सो आर्टिकल 38 जो है ये समाज कल्याण को बढ़ावा देने की बात की गई है, ठीक है। आर्टिकल 40 देखिए, organisation of a village panchayat यानी कि ग्राम पंचायत के संगठन की बात की गई है 40 में, ठीक है। तो देखिए जो भी ग्राम पंचायत में जो पंच वगैरह होते हैं ना, तो देखिए बहुत ही चालाक या चालू चतुर होते हैं, तभी तो उनको बनाया जाता है। हर एक पहलू से सोचेंगे, अगर कुछ गांव में प्रॉब्लम आई तो, तो 40 चालू तो किसमें, पंचायतों में। तो बस ऐसे ही रिलेट करके हमें याद रखना है, ग्राम पंचायत का गठन किसमें बात की गई है, आर्टिकल 40 में, ठीक है। आर्टिकल 44 जो है यूनिफॉर्म सिविल कोड है, यानी कि समान नागरिक संहिता। अब समान नागरिक संहिता क्या होगी कि कुछ ऐसे लॉज हैं जो रिलीजन वाइज कुछ डिफरेंट डिफरेंट है ना, उनको विशेष अधिकार मिले हैं कि हिंदू ये रख सकते हैं, मुस्लिम ये रख सकते हैं, सिख ये रख सकते हैं। बट यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब हो गया कि सब बिल्कुल समान है, ओके, सार चाहे आप कोई भी रिलीजन के हो आपको एक ही लॉ मानना पड़ेगा। तो यूनिफॉर्म सिविल की बात हो रही है किसमें, चार चार। तो देखिए यूनिफॉर्म की बात हो रही है, यूनिफॉर्म यानी कि समान, और समान क्या है, चार चार, तो चार चार यानी कि 44 हो जाएगा। तो आर्टिकल 44 से हो जाएगा रिलेटेड, ठीक है। तो आपको ऐसे ध्यान रखना है, राइट। यूनिफॉर्म सिविल कोड किसमें बात की गई है, आर्टिकल 44, तो यूनिफॉर्म यानी कि समान, समान यानी कि चार चार, तो 44 हो जाएगा, ठीक है। जहाँ पे, अ, मैं आपको बता दूं गोवा में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आर्टिकल 48 organisation of agriculture and animal husbandry, और ये आर्टिकल भी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए कृषि और पशुपालन के संगठन की बात हो रही है, तो बस आपको कैसे याद रखना है, किसी भी पशु को देखा जाता है ना तो उसको देख के लोग क्या कहते हैं, चल हट चल हट, है ना। अगर वो रास्ते में आके खड़ा हो गया आपके कहीं आप जा रहे हो तो क्या बोलते हैं, चल हट। तो चल से चार और हट हट अट तो आठ, तो 48 आर्टिकल जो है ये किससे रिलेटेड है, कृषि और पशुपालन के संगठन से, यानी कि organisation of agriculture and animal husbandry, okay. Article 50 देखिए, separation of judiciary from the executive, यानी कि न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने की बात कौन करता है, आर्टिकल 50 करता है, ठीक है। तो देखिए अलग करने के बाद, सेपरेशन करने के बाद तो कोई भी चीज़ 100 होती है ना, तो सेपरेट कर दी यानी कि 50-50 कर दिया तो आर्टिकल 50 हो जाएगा, ओके। अब देखिए आर्टिकल 51 जो है promotion of international peace and security, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना, ठीक है। तो आर्टिकल 50 में किसकी बात की गई, पीस की बात की गई, ओके। तो देखिए पीस बनाए रखने के लिए ना हम लोगों को शगुन दे देते हैं। अब घर पे कोई आया ना तो वो मन में बैठा है, अरे मुझे तो आप पैसे मिलेंगे, है ना। किसी आप गेस्ट के घर गए, ओके, या किसी अपने रिलेटिव के घर गए तो कोई भी बच्चा ने सोचता है अरे यार मुझे पैसे मिलेंगे, है ना। और मान लो आपकी वहाँ किसी लड़ाई झगड़ाई हो गई, आपको मम्मी ने आपको पीट दिया, तो बस मम्मी के पीटने के बाद अगर आपके रिलेटिव ने आपको पैसे दे दिए तो कितने रुपए दे दिए? इक्यावन रुपए दे दिए। तो शगुन दे देते हैं ना, पीस बनाए रखने के लिए शगुन दे दिया इक्यावन रुपए का। तो इक्यावन यानी कि आर्टिकल फिफ्टी वन किससे रिलेटेड है? पीस एंड सिक्योरिटी से। आई होप मैं क्या कहना चाह रही हूँ आपको समझ में आ गया होगा, राइट। तो पीस बनाए रखने के लिए पैसे दे देते हैं शगुन के तौर पे, तो कितने रुपए? इक्यावन रुपए। तो आर्टिकल 51 जो है पीस एंड सिक्योरिटी से रिलेटेड है। ओके, अब देखिए आर्टिकल 51 जो है ना फंडामेंटल ड्यूटीज इसमें रखी गई है, अमेंडमेंट करके रखा गया था इसलिए ए लिखा हुआ है, तो 51 ए फंडामेंटल ड्यूटीज। ओके, अब देखिए अब हमने जितने भी फंडामेंटल राइट्स थे, डीपीएसपी थे, वो पढ़ लिया। अब हमारा क्या शुरू होता है? यूनियन यानी कि सेंट्रल और उसकी बॉडीज। कहाँ से कहाँ तक आर्टिकल है? स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था 52 से लेके 151, तो 52 में हमने कम कर दिया 51, तो भाई 52 से 51 तो होगा ही नहीं, तो उसके आगे जरूर एक जुड़ा होगा, तो एक 51 यानी कि 52 151 से लेके यूनियन एंड इट्स बॉडीज हम पढ़ते हैं। तो शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहला हमारा आता है प्रेसिडेंट, ठीक है। प्रेसिडेंट शुरू हो जाता है 52 से, और 52 से यानी कि 62, ठीक है, 52 से लेके 62 प्रेसिडेंट के बारे में पढ़ते हैं। अब देखिए प्रेसिडेंट के जितने भी articles हैं ना उसको याद करने की एक ट्रिक है, क्या है? पाकिन कोको दुयो दशम, ठीक है। तो इस आर्टिकल से आप इजीली याद कर सकते हैं। तो प से देखिए किसकी बात की जाती है कि प्रेसिडेंट का एक पद होगा, तो पद होगा यानी कि पद यानी कि 52। देखिए Important articles तो मैं अभी आपको इसके बताऊंगी ही अगले पेज पे, बट इसमें आप अगर आप पूरे articles याद रखना चाहते हैं तो ये एक छोटी सी ट्रिक है, आप इसको बार बार बोलेंगे ना तो ईजिली याद हो जाएगा और हिंदी में याद रखना ईजी रहता है। ओके, तो देखिए पाकिन कोको दुयो दशम लिखा है, तो प से यानी कि प्रेसिडेंट के पद की बात की गई है। क लिखा है, क से यानी कि कार्यपालिका का प्रधान 53 में, न से यानी कि निर्वाचन प्रेसिडेंट के इलेक्शन की बात की गई है 54, बिल्कुल लाइन से है, ठीक है। को दूसरा वाला जो को है कोटा यानी कि 55 की बात की गई है। क से यानी कि कार्यालय 56 की, दू से दोबारा नियुक्ति 57, यो से योग्यता 58, द से दशा या शर्तें क्या होंगी 59, स से शपथ और म से क्या हो जाता है दशम यानी कि महाभियोग 61 यानी कि इम्पीचमेंट, ठीक है। सारे Important articles को याद करने के ट्रिक। अब जो Important articles हैं प्रेसिडेंट से भी उसको हम पढ़ते हैं फटाफट से। सबसे पहला देखिए आर्टिकल है 52 जिसमें बात की गई है द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की कि हाँ भारत का एक प्रेसिडेंट बनाया जाएगा यानी कि भारत का राष्ट्रपति एक होगा, उसके पद की बात की गई है। तो देखिए क्या लिखा है, बावन लिखा है ना, और हम जनरली क्या बोलते हैं राष्ट्रपति भवन बोलते हैं ना, राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन, तो भवन बावन, तो 52 किससे रिलेटेड है, बावन भवन किससे रिलेटेड है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से। ओके, आर्टिकल 53 जो है ये है executive power of the union, संघ की कार्यपालिका की शक्ति। अब जो प्रेसिडेंट है ना उसकी कार्यपालिका की शक्ति की बात की गई है, क्या क्या उसको शक्तियाँ मिलेंगी। तो ऑब्वियसली अब राष्ट्रपति बन गया, अब उसको बताया जाएगा कि आपके पास क्या क्या शक्तियाँ हैं, तो ये आपको जस्ट नेक्स्ट वाले में मिल जाएगा 53 में, ठीक है।
ओके, अब देखिए आर्टिकल 54 क्या है, इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति का चुनाव। और पीछे जो हमने ट्रिक से याद किया था ना, उसी तरीके से आपको इसको याद रखना है। पाकिन कोको दुयो दशम से। अब देखिए इसमें इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आर्टिकल 52, ओके, इसमें इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आर्टिकल 61। तो इंपॉर्टेंट articles जो है उसकी मैं आपको बिल्कुल एग्जैक्ट ट्रिक बताऊंगी। बाकी आपको जो पाकिन कोको दुयो दशम है उसको पूरे लाइन से बिल्कुल बाय हार्ट रट लेना है, ठीक है। फिर आप ना सारे प्रेसिडेंट के जो articles है ईजिली उसको याद रख पाओगे और सॉल्व कर पाओगे क्वेश्चंस, ठीक है। तो देखिए 52 president of India, 53 executive power of the union, इनकी संघ की कार्यपालिका की शक्ति की बात की गई है। 54 में बात की गई है राष्ट्रपति के चुनाव की। 55 में बात की गई है manner of election of president, राष्ट्रपति के चुनाव का तरीका। 56 में बात की गई है term of office of president यानी कि राष्ट्रपति के पद का कार्यकाल। 57 में एलिजिबिलिटी ऑफ री इलेक्शन, पुनः चुनाव के लिए पात्रता। 58 में qualification for election as president, राष्ट्रपति के रूप में चुनाव के लिए योग्यता। आर्टिकल 59 में कंडीशंस ऑफ प्रेसिडेंट्स ऑफिस यानी कि राष्ट्रपति कार्यकाल की शर्तें। तो जो भी हमने ट्रिक पढ़ी है ना अभी पाकिन कोको द्विदशम, तो आपको बस उसको लिखना है नीचे कॉपी में और ये पढ़ते जाना है, सारे इजली आप सॉल्व कर लोगे, याद हो जाएगा, ठीक है। तो पाकिन कोको दुयोदशम, पाकिन कोको दुयोदशम। आर्टिकल 60 क्या है, ओथ और एफर्मेशन बाय द प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान। अब देखिए यहाँ पे 60 लिखा है ना, तो 60 से ही आप इसको डायरेक्ट याद रखिए, 60 लिखा है तो ओथ, तो देखिए ओथ में ओ आ रहा है और ओ और ओ और 6 में भी ओ आ रहा है, तो ओ यानी कि ओथ। तो 60 में बात की गई है राष्ट्रपति के ओथ की। 61 में क्या हुआ कि महाभियोग लगाया और राष्ट्रपति को हरा निकाल दिया है ना, 61, ओके। तो 61 यानी कि procedure for impeachment of the president, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया लगा दी। अब देखिए आर्टिकल 62 में क्या होता है, अब राष्ट्रपति को मान लीजिए महाभियोग करके निकाल दिया गया, तो अब दूसरा राष्ट्रपति बनाने की बात की जाएगी ना, यानी कि दूसरा राष्ट्रपति बनाया जाएगा, आकस्मिक बनाया गया। अगर आकस्मिक निकाल दिया महाभियोग लगा के, सही से काम नहीं करा था, तो दोबारा से इसकी चुनाव की प्रक्रिया स्टार्ट होगी ना, रिक्त को भरा जाएगा, जो रिक्त पद है उसको फिल किया जाएगा। तो आर्टिकल 62 में फिर से फिल करने की बात की गई है, ठीक है। तो जो ट्रिक मैंने आपको बताई ना पाकिन कोको द्विदशम, उससे रिलेट करके आप ये सारे प्रेसिडेंट के articles को याद कर सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें आर्टिकल आपसे पूछा जाता है जनरली आर्टिकल 52 एंड आर्टिकल 61, ठीक है। अदर जो Important articles हैं आप देखते हैं उसको। अब देखिए आर्टिकल 63 शुरू हो जाता है हमारा प्रेसिडेंट से रिलेटेड, सिर्फ प्रेसिडेंट से रिलेटेड जो articles थे वो हमने पढ़ लिए। अब प्रेसिडेंट से रिलेटेड और उसके पास क्या अधिकार है उसको अभी हम आगे पढ़ने वाले हैं लाइन से। अब देखिए आर्टिकल 63 में क्या कहा गया है, the vice president of India यानी कि भारत का उपराष्ट्रपति, ओके। अब देखिए भारत का जो उपराष्ट्रपति होगा ना तो राष्ट्रपति के बाद ही आएगा। तो जैसे ही 62 खत्म हुआ कौन आ गया, तो भाई उपराष्ट्रपति आ गया। तो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्या हो जाएगा, 63 यानी कि भारत के उपराष्ट्रपति, ठीक है।
अगला देखिए आर्टिकल 64 लिखा है, यानी कि the vice president of ex officio chairman the council of state, उपराष्ट्रपति राज्यों की परिषद का पदेन अध्यक्ष होगा। सिंपल सा आपको याद रखना है, जो राज्यसभा होता है ना उसका पदेन अध्यक्ष होता है, कौन होता है? हमारे वाइस प्रेसिडेंट। तो जस्ट उसके नीचे ही बात की गई है चौसठ में, ठीक है। आर्टिकल 72 देखिए, पार्डनिंग पावर ऑफ प्रेसिडेंट, जो प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति होते हैं ना उनके पास क्षमादान की शक्ति होती है। अभी हमने पढ़ लिया पूरे प्रेसिडेंट के बारे में, अब हम पढ़ रहे हैं जो उनके पास एक्सटर्नल पावर क्या दी गई है, तो उनके पास क्या पावर दी गई है, बहुत इंपॉर्टेंट है article 72, pardoning power of president यानी कि राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्तियाँ। अब देखिए क्षमा कर रहे हैं उनको, ठीक है, तो राष्ट्रपति के पास क्षमादान की शक्ति, अब सुप्रीम कोर्ट ने भी फैसला सुना दिया, बट राष्ट्रपति को लग रहा है कि ठीक है हम क्षमा याचिका इसकी एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो जो कल्पित है उसने क्षमा याचिका दी और क्षमादान का प्रोसेस शुरू हो गया। तो क्षमादान की शक्तियाँ किसके पास है, 72। कैसे याद रखना है, यहाँ 72 लिखा है ना, तो 72 यानी कि बहत्तर, बेहतर यानी कि जो कल्पित है ना, प्रेसिडेंट ने सोचा चलो इसकी थोड़ी बेहतरी कर देते हैं, तो क्षमादान की प्रक्रिया रखा गया कि इसमें बेहतरी करने के लिए, यानी कि आर्टिकल 72 यानी कि 72 में। नेक्स्ट है आर्टिकल 74, और आर्टिकल 74 रिलेटेड है council of minister to aid and advise president, राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद। अब आप देखिए यहाँ पर किसकी बात हो रही है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स यानी कि किसकी, मंत्रिपरिषद की बात हो रही है, और मंत्रिपरिषद में ही आते हैं हमारे पीएम। तो चाहे आपसे पीएम पूछे चाहे आपसे मंत्रिपरिषद पूछे, तो याद रखना है आपको आर्टिकल 74। कैसे याद रखना है, अब देखिए हम लोग सभी चाहते हैं कि हमारे जो पीएम हो और मंत्रिपरिषद जो बनाई गई है, अलग-अलग मिनिस्ट्रीज जो हैं वो सच्ची सच्चाई से काम करें, यानी कि सच्चा रह के काम करे। तो सच्चा से ही आपको रिलेट करके याद रखना है, सच्चा यानी कि सत चार, तो सत चार सच्चा जैसे लग रहा है ना, सच्चा सच्चा यानी कि सात चार, ओके। तो सात चार यानी कि आर्टिकल 74 किससे रिलेटेड है, मंत्रिपरिषद से रिलेटेड है, ठीक है। आर्टिकल 76 देखिए, attorney general for India, Bharat का महान्यायवादी। अब महान्यायवादी कौन होता है ना, ये एक तरीके से जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसका ये वकील होता है। तो जितने भी क्षेत्र होंगे ना उसको सभी पता होंगे, तो क्षेत्र यानी कि 76, हर क्षेत्र की जानकारी, तो महान्यायवादी, ओके। तो कौन हो जाएगा, आर्टिकल 76 हो जाएगा, ठीक है। तो केंद्र सरकार का जो देखता है वो कौन देखता है, महान्यायवादी। इसी तरीके से जो राज्य सरकार का होता है ना उसको क्या बोला जाता है, महाअधिवक्ता बोला जाता है, आर्टिकल 165 के थ्रू, जिसको अभी हम आगे पढ़ेंगे, ओके। तो अटॉर्नी जनरल बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। तो हर क्षेत्र की जानकारी, तो हर क्षेत्र, क्षेत्र 76, तो आर्टिकल 76 हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट अब हम पढ़ने वाले हैं पार्लियामेंट। पार्लियामेंट यानी कि संसद, और पार्लियामेंट का आर्टिकल क्या है, 79। आर्टिकल 80 में क्या कहा गया है कि राज्यसभा के गठन की बात, आर्टिकल 81 में कहा गया है लोकसभा के गठन की बात। अब देखिए तीनों लाइन से है, ठीक है। इसकी एक छोटी सी ट्रिक आपको याद रखनी है, सरला, सरला, बिल्कुल सरला। स से संसद बनाया जाएगा, र से राज्यसभा और ल से लोकसभा, ओके।
ऐसे आपको याद रखना है। आर्टिकल 85 देखिए, session of parliament, prorogation and dissolution, यानी कि संसद का सत्र, सत्रवासन और विघटन। अब पिचासी में कहा, क्या कहा गया ना कि संत्र, संसद के जो सत्र हैं, ओके, जो भी उसके सेशंस हैं, और सेशंस कभी-कभी जो सभा है ना उसको विघटन कर दिया कि हाँ आज जो सभा है ना ये विघटन हो गई, यानी कि क्या हो गया, इसका डिसोल्यूशन हो गया। ओके, तो कैसे याद रखना है कि संसद का विघटन की किस में बात की गई है, आर्टिकल 85 में। तो देखिए पिचासी लिखा ना तो पिचासी से लेट कर देना है बस आपको, कैसे पिचासी यानी कि पेजेस। तो अगर किसी को पेजेस हो गया ना तो जो संसद की जो मीटिंग चल रही है, सेशन चल रही है, उसका विघटन कर दिया जाएगा। ओके, तो विघटन कर दिया पेजेस होने पे, तो पेजेस पिचासी, तो आर्टिकल 85। ओके, तो इसको आप ऐसे लेट करके याद कर सकते हैं। देखिए हमें याद करना है तो हम इसको कैसे भी याद कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आर्टिकल 105, और आर्टिकल 105 में बात की गई है power, privileges etcetera of the house of the parliament. संसद के सदन की जो शक्तियां हैं, विशेषाधिकार आदि, इसकी बात की गई है आर्टिकल 105 में। ओके, अब आप देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जो तीन पॉइंट्स है ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। संसद तो देखिए 79, ठीक है, सरला से हमने याद कर लिया। फिर आ जाता है हमारा 80, 81 और 85, ठीक है। तो ये संसद से 79 और बाकी ये जो तीन है ना 80, 81, 85, ये बहुत अच्छे से आपको याद रखना है, ठीक है। तो 79 किससे रिलेटेड है, पार्लियामेंट से, 80 राज्यसभा से, 81 लोकसभा, फिर 85 यानी कि पेचेस यानी कि विघटन हो गया सेशन का, तो 85 यानी कि पिचासी। ओके, तो याद हो गया होगा आई होप। अब चलते हैं आगे, देखिए आर्टिकल 108 की बात हो रही है। The joint sitting of the parliament is called by the president of India. Bharat के राष्ट्रपति द्वारा संसद की संयुक्त बैठक बुलाई जाती है। अब देखिए राष्ट्रपति के पास ही एक ऐसी पावर है कि अगर वो बोल देता है कि मुझे संयुक्त बैठक बुलानी है तो किसके पास पावर है, राष्ट्रपति के पास। तो राष्ट्रपति संयुक्त बैठक बुला सकता है संसद की, कौन से आर्टिकल के थ्रू, 108। अब देखिए संयुक्त की बात हो रही है ना, और 100 से क्या पता लगता है, 108। जब भी कोई माला बनाई जाती है ना तो उसमें 108 मोतियों का यूज़ किया जाता है ना, तो 108 मोतियों को संयुक्त रूप से एक साथ पिरोया जाता है। तो संयुक्त यानी कि संयुक्त बैठक कौन से आर्टिकल में, 108 में, ठीक है, ऐसे आपको याद रखना है। आर्टिकल 110 देखिए, डेफिनेशन ऑफ मनी बिल, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। धन विधेयक की परिभाषा की बात की गई है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पे एम लिखा है ना, तो मनी है ना, तो अगर आप 10 में ये लिखा है ना, 10 में ऐसे कर दो तो ये क्या बन जाएगा, एम ओ यानी कि मनी बन जाएगा। तो आर्टिकल 110 है, ठीक है। तो आप कुछ नहीं, मनी अगर आप एम ओ लिखो तो देखो ये, ये एंड ये वाला जीरो क्या बना दिया इसने, 110 बना दिया, ठीक है। ऐसे आप याद कर सकते हैं कि मनी बिल का आर्टिकल क्या है, 110 है। ओके, आर्टिकल 112 है एनुअल फाइनेंशियल बजट यानी कि वार्षिक वित्तीय बजट। अब वार्षिक वित्तीय बजट जो है इसका आर्टिकल क्या है, 112। कैसे इसको याद रखना है, अब देखिए बजट की बात हो रही है ना, तो एक आदमी है ना तो वो एक से लेके 12 बजे तक ना बस बजट की ही बात करता रहता है, अपने पैसों की सोचता रहता है, मैं कैसे अपना बजट कंट्रोल करूँ, कितना खर्चा हो रहा है, इतना हो रहा है, ठीक है। तो एक से लेके 12 बजे तक ना वो सोचता ही रहता है, पूरे टाइम सोचता रहता है मैं कैसे अपना बजट मेंटेन करूँ। तो एक बारह तो एक सौ बारह हो जाएगा। आर्टिकल 112 में बात की गई है बजट की, जो बजट पेश होता रहता है ना वही वाला बजट। ओके, आर्टिकल 123 ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। संसद के अवकाश के दौरान अध्यादेश जारी करने की राष्ट्रपति के पास शक्ति है। अब अध्यादेश जारी करने का मतलब क्या हो गया? Power of the president to promulgate ordinance during recess of parliament. तो देखिए क्या है यहाँ पर, किसकी बात हो रही है? राष्ट्रपति की बात हो रही है। और इसके पास ना बिल्कुल अध्यादेश जारी करने की शक्ति है। मान लीजिए संसद का सेशन ऑफ चल रहा है, दोनों सेशन का, अब कोई भी बिल पहले पेश किया जाता है ना, तब जाके वो अधिकार बनता है, तो संसद में भी पारित किया जाता है, फिर जाके प्रेसिडेंट के जब साइन होते हैं तब जाके वो कोई बिल अधिकार बनता है। तो बस प्रेसिडेंट के पास एक ऐसा अधिकार है जो इमरजेंसी में ना वो अध्यादेश जारी कर सकता है अगर दोनों सेशन ऑफ चल रहे हैं। आर्टिकल 123 के तहत किसके पास शक्तियां हैं? राष्ट्रपति के पास ये पावर है। तो देखिए अब राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करना है ना, तो उसने कुछ नहीं सोचा, उसने बोला वन टू थ्री और अध्यादेश जारी कर दिया, ठीक है, एक दो तीन बोला और जारी हो गया। तो ऐसे आपको याद रखना है, ओके। आर्टिकल 124 जो है वो है establishment of supreme court, supreme court की स्थापना की बात की गई है। अब आ गया हमारा फिर से सुप्रीम कोर्ट। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट लिखा है ना, तो सुप्रीम कोर्ट जो है ना अब आजकल डिजिटली भी चल रहा है। इट मीन्स एक सुप्रीम कोर्ट 24 घंटे काम कर रहा है, तो एक सुप्रीम कोर्ट 24 घंटे तो 124 हो जाएगा इसका आर्टिकल, ठीक है। आर्टिकल 137 देखिए, रिव्यू ऑफ जजमेंट और order by the supreme court, supreme court के फैसले या आदेशों की समीक्षा। तो सुप्रीम कोर्ट जो फैसले दे रहे हैं ना, तो उसकी समीक्षा की जा सकती है, यानी कि कहा जाता है ना पुनर्अवलोकन, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने कोई रिव्यू दे दिया तो फिर से उसको क्या कर रहा है, फिर वो देख रहा है, फिर से उसको रिव्यू कर रहा है कि मैंने सही किया कि नहीं किया। अब मान लो आपका कोई केस चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है, और आपका केस क्या हुआ, आपके विपक्ष में हो गया, ठीक है, आप हार गए, तो आपका दोस्त कह रहा है यार तेरे साथ ना सही नहीं हुआ है ना, तेरे साथ सही नहीं हुआ, तो आपने फिर से आपने केस किया और आपने कहा कि नहीं मेरे साथ न्याय नहीं हुआ है, मुझे फिर से पुनर्अवलोकन कराना है अपने केस पे, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले या उसके आदेशों की समीक्षा करने का अधिकार क्या है, आर्टिकल क्या है 137, ठीक है। तो आपका दोस्त कह रहा है यार तेरे साथ ना सही नहीं हुआ, तो तेरा साथ तो 137। अब तेरे साथ सही नहीं हुआ, इट मीन्स कि आप फिर से जाओगे ना, फिर से केस करोगे, फिर से न्याय चाहोगे कि मेरे को सही न्याय नहीं मिला, मुझे सही से न्याय चाहिए, ठीक है। तो न्याय पर पुनर्अवलोकन किया गया, तो ये आर्टिकल कौन सा है, 137 है, ठीक है। समझ भी आ गया होगा, याद भी हो गया होगा। आर्टिकल 148 जो है वो है comptroller and auditor general of India, जिसको भारत का कैग कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो 148 तो आप देखिए कैग यानी कि एक तरीके से ऑडिट की यहाँ पर बात हो रही है, ओके। और ऑडिट भी ना चौबीसों घंटे चलता है। अब ऑडिट तो हर टाइम चलेगा ना, तो ऑडिट 24 घंटे नहीं अड़तालीसों घंटे चलता है। तो एक ऑडिट अड़तालीसों घंटे, जिस तरीके से एक सुप्रीम कोर्ट चौबीसों घंटे चलता है, बट ऑडिट तो आप सोचो हर चीज़ का ऑडिट हो रहा है, तो एक नहीं अड़तालीस सौ घंटे, तो बस 124 का दोगुना कर दिया तो हम लोग पहुंच गए कैग पे पहुंच गए। तो आर्टिकल 148 किससे रिलेटेड है, कैग, यानी कि भारत का महालेखा परीक्षक की बात हो रही है, कैग की, ठीक है। अब हम पढ़ने वाले हैं स्टेट्स के बारे में। अब स्टेट स्टार्ट हो जाता है तो स्टेट का आर्टिकल क्या है, 152 से लेकर 237, ठीक है। सबसे पहला है आर्टिकल 153 और ये रिलेटेड है गवर्नर ऑफ स्टेट यानी कि राज्य के राज्यपाल से, ठीक है। अब आप देखिए जिस तरीके से वाइस प्रेसिडेंट का आर्टिकल था हमारा क्या 63, उसी तरीके से रिलेट करना है हमें 63, तो ये क्या है 53, तो बस आगे लेकिन 153 लगाए तो 153 किसका आर्टिकल है, गवर्नर ऑफ स्टेट का, ठीक है। अब देखिए स्टेट में कौन बड़ा होता है, गवर्नर बड़ा होता है। जिस तरीके से सारे प्रेसिडेंट के पास पावर होती है, बट देखा जाए तो बड़ा कौन होता है, पीएम ही होता है। उसी तरीके से गवर्नर आता है पहले चीफ मिनिस्टर से पहले। तो जैसे ही आर्टिकल स्टार्ट हुआ 152 से लेकर 237, तो 153 पे कौन आ गया, गवर्नर आ गया। ओके, 63 था हमारा किसका, वाइस प्रेसिडेंट का था। उसी तरीके से 153 किसका है, गवर्नर का। ओके, अब इसमें अगर मैं वन प्लस कर दूँ ना तो हम लोग पहुंच जाएंगे ना वाइस प्रेसिडेंट के पास, पीछे पहुंच जाएंगे। लेकिन 63 से रिलेट करके आपको याद रखना है गवर्नर ऑफ स्टेट का आर्टिकल क्या है, 153 है। ओके, तो जैसे ही स्टेट का आर्टिकल शुरू हुए, क्योंकि हमें पास जनरल आइडिया है कि 152 से लेके 237 तक होते हैं स्टेट, तो 152 से नहीं 153 से स्टार्ट हो गया गवर्नर। ओके, अब देखिए अगला जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो है आर्टिकल 164। और आर्टिकल 164 क्या बताता है, the state governor appoints the chief minister, राज्य का राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है। ओके, अब देखिए राज्य का जो राज्यपाल है ना वो नियुक्ति कर रहा है चीफ मिनिस्टर की। It means इसमें डायरेक्ट आपको याद रखना है कि चीफ मिनिस्टर की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है, चीफ मिनिस्टर की। तो देखिए कैसे याद रखना है, एक सौ चौंसठ है आर्टिकल किसका, चीफ मिनिस्टर का। अब देखिए स्टेट में जो भी प्रॉब्लम्स होती है ना तो उसकी सभा बैठती है और चीफ मिनिस्टर उनकी बातें सुनते हैं जो भी जनता की प्रॉब्लम है। तो कैसे याद रखना है, एक चीफ मिनिस्टर है, है ना, तो उसकी चौखट पे, उसकी चौखट पे जो पीड़ित लोग होते हैं ना अपने दुख लेके आते हैं सुनाने सीएम को। तो एक सीएम के पास उसकी चौखट पे आते हैं लोग अपना दुख सिखाने, ठीक है, दुख सुनाने। तो एक चौखट यानी कि एक सौ चौंसठ, तो एक सौ चौंसठ किसका आर्टिकल है, चीफ मिनिस्टर का आर्टिकल है। ओके, अब नेक्स्ट वाला ना, जैसे ही चीफ मिनिस्टर की आर्टिकल की बात की गई, किसके आर्टिकल की बात की गई, राज्य का महाधिवक्ता। अभी मैंने आपको पीछे पढ़ाया था ना, जिस तरीके से अटॉर्नी जनरल होता है उसी तरीके से स्टेट का भी कौन होता है, महाधिवक्ता, जिसको एडवोकेट जनरल कहा जाता है। तो जितने भी स्टेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं उन सब का वकील कौन है, महाधिवक्ता, यानी कि advocate general of the state. ठीक है, तो चीफ मिनिस्टर बना, तो चीफ मिनिस्टर के बनाते ही चीफ मिनिस्टर ने अपना वकील बना लिया। तो 164, 165 किससे रिलेटेड है, एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट यानी कि राज्य के महाधिवक्ता, और इसके पास भी अधिकार होते हैं रिट जारी करने के। इससे आप देखिए आर्टिकल 169 और आर्टिकल 169 रिलेटेड है एबोलाइजेशन और creation of legislative council in state, यानी कि राज्य में विधान परिषदों का उन्मूलन या निर्माण। ओके, तो जो विधान परिषद होता है ना वो हर स्टेट में नहीं है, आपको पता होगा, तो किसी किसी स्टेट में है, तो इन्हीं विधान परिषदों को आप हटा भी सकते हैं किसी स्टेट से और निर्माण भी कर सकते हैं। तो ये किस में बात की गई, 169 में बात की गई। अब ये देखिए कुछ स्टेट से अगर हटा लिया जाएगा ना तो क्या कहा जाएगा कि विधान परिषदों का अधिकार छीन लिया गया। तो छीन से याद रखना आपको, छीन यानी कि छः नौ, तो छः नौ तो होगा नहीं, तो 169 ही होगा। तो आर्टिकल 169 रिलेटेड है राज्य में विधान परिषदों का उन्मूलन या उसके निर्माण से रिलेटेड, ठीक है। नेक्स्ट है आर्टिकल 170 और आर्टिकल 170 रिलेटेड है composition of the legislative assembly यानी कि विधानसभाओं की संरचना, ठीक है। अब इसमें किसकी बात की गई, विधानसभा की बात की गई। अब देखिए जिस तरीके से राज्य में और लोकसभा की बात की गई थी 80 और 81 आर्टिकल से, ठीक है, ऐसे ही जो विधान परिषद है और विधानसभा है ये कैसे बात की गई 69 एंड 70 से, यानी कि 169 एंड 170 से, ओके। से आर्टिकल 171 और इसमें कहा गया composition of the state legislative council यानी कि राज्य विधान परिषदों की संरचना। तो पहले हमने क्या पढ़ा 169 में विधान परिषद का उन्मूलन या निर्माण, फिर हमने 70 में पढ़ा विधानसभा की संरचना, 171 में क्या कहा गया है कि राज्य विधान परिषदों की संरचना, ठीक है, जो विधान परिषद है उसकी संरचना की बात की गई है, ओके। अब आर्टिकल 214 जो है ना ये हाई कोर्ट से रिलेटेड है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की बात की गई है। अब देखिए हमारा जो आर्टिकल था ना सुप्रीम कोर्ट का, उसका आर्टिकल क्या था, तो सुप्रीम कोर्ट का आर्टिकल था 124, यानी कि एक सुप्रीम कोर्ट 24 घंटे काम करता है। अब बस क्या किया गया, हाई कोर्ट के आर्टिकल में फेरबदल कर दी गई, तो क्या किया 214 कर दिया, ठीक है, 214, बस ये वाला जो 2 है ना इसको आगे पहुंचा दिया तो हाई कोर्ट बन गया। तो हाई कोर्ट का आर्टिकल क्या हो गया, 214 हो गया, ओके। नेक्स्ट is article 226 और ये empowers a high court to issue writs, तो उच्च न्यायालय को रिट जारी करने का अधिकार देता है कौन सा आर्टिकल 226, ओके। जिस तरीके से हमने पीछे पढ़ा था ना आर्टिकल 32 स्टार्टिंग में फंडामेंटल राइट्स में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट का अधिकार है रिट जारी करने का, उसी तरीके से 226 आर्टिकल के थ्रू उच्च न्यायालय के पास भी अधिकार है, ठीक है, ओके। तो देखिए कैसे याद रखना है, क्योंकि अधिकार की बात हो रही है तो स्पेशल अधिकार की बात हो रही है, तो आपने सुना होगा ना मूवी का नाम स्पेशल 26, किसकी बात हो रही है, स्पेशल 26, तो स्पेशल 26 तो बस 26 के आगे दो और लगा देना है, तो 226 क्यों की बात हो रही है, स्टेट की, ओके। सो 226 में किसकी बात की गई, हाई कोर्ट के अधिकार की यानी कि रिट्स की, ओके। नेक्स्ट है आर्टिकल 239 और आर्टिकल 239 रिलेटेड है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ यूनियन टेरिटरीज यानी कि केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन, ओके। अब यही एक आर्टिकल है जो यूटी को बताता है, तो बस आपको डायरेक्ट यूटी से याद रखना है। अब देखिए यूटी लिखा है ना, तो यूटी से आपको रिलेट करना है उल्टी, है ना। तो जनरली ना अगर किसी को आप धोती दे दो पहनने के लिए, है ना, तो धोती दे दो पहनने के लिए, तो क्या वो पहन पाएगा, नहीं पहन पाएगा भाई, धोती कहाँ यूज टू है पहनने का। तो धोती यानी कि दो तीन नहीं यानी कि नौ, सो दो तीन नौ किससे रिलेटेड है, यूटी से। तो यूटी को रिलेट करनी है हमने यूटी यानी कि उल्टी, उल्टी कपड़े पहन लिए, उल्टी धोती पहन ली, तो धोती कोई पहनेगा तो उसको पहनना तो आएगा नहीं, नहीं तो नहीं यानी कि नौ, सो दो तीन नौ जो है रिलेटेड है यूनियन टेरिटरी से, ठीक है।
नेक्स्ट है देखिए आर्टिकल 243 बी, और ये रिलेटेड है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पंचायत, यानी कि पंचायतों के गठन से। ओके, डीपीएसपी में हमने आर्टिकल 40 पढ़ा था ना पंचायतों से रिलेटेड, तो ए बी सी लिखा हुआ, इट मीन्स कुछ अमेंडमेंट किया गया है और फिर इन articles को इंसर्ट किया गया है। तो 243 किससे रिलेटेड है? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पंचायत से, ठीक है। तो इसको भी आपको याद रखना है, 243 किससे रिलेटेड है? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पंचायत, और मे भी आपको याद भी होगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये 243, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है आर्टिकल 244, ये रिलेटेड है S C S T area से, यानी कि अनुसूचित जाति और जनजातीय क्षेत्र जो है उनके एरिया से, ठीक है। क्या लिखा है? 244 लिखा है, ठीक है। तो इसको भी आपको याद रखना है, अनुसूचित जाति और जनजाति जो है उसके एरिया का आर्टिकल क्या है? 244 है। आर्टिकल है next 266, consolidated fund and public account fund की बात की गई है, यानी कि समेकित निधि और लोक लेखा निधि। अब आप देखिए ना, ये क्या है, ये एक ऐसा निधि है जहाँ से गवर्नमेंट को जब जरूरत पड़ती है किसी काम के लिए, कोई योजना के लिए पैसे लगाने हैं, तो यहीं से पैसा निकाला जाता है, ठीक है। तो यहीं से पैसा निकाला जाता है, तो कैसे याद रखना है, पैसा कहाँ से निकाला जाएगा ना, चाबी लगा के पैसा निकाला जाएगा। किसी फंड है पूरा तो फंड में भाई प्रॉपर लॉक वॉक लगा के रखा होगा, तो चाबी लगा के निकाला जाएगा, ठीक है। तो चाबी छब्बीस, तो चाबी लगा के ना अच्छे से निकाला जाएगा पैसा कि कुछ गड़बड़ ना हो, तो चाबी लगा के अच्छे से, तो छब्बीस छः तो दो सौ सिक्सटी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये कौन सा आर्टिकल है, किसके लिए? समेकित निधि यानी कि consolidated fund and public account fund. Okay, next है आर्टिकल 267, और 267 रिलेटेड है कंटीजेंसी फंड ऑफ इंडिया, यानी कि भारत की आकस्मिक निधि। अब अचानक से ना कोई ज़रूरत पड़ गई पैसे की, तो कुछ नहीं, साइन हुए और पैसे निकाले गए, बिल्कुल इमरजेंसी वाला है, ठीक है। क्योंकि आप देखिए 266 में क्या होता होगा, प्रॉपर प्रॉपर लिखित में कुछ चीज़ें इंट्रोड्यूस की जाती होंगी, है ना, फिर साइन वगैरह होता होगा, फिर पैसे निकलते होंगे। बट इसमें क्या हुआ, आकस्मिक निधि की जरूरत पड़ गई तो 267 के तहत पैसा निकाल लिया गया, ठीक है। तो 266 के बाद क्या आ गया, 267, इमरजेंसी पड़ी तो भैया डायरेक्ट निकालना पड़ेगा, तो 267 उसके जस्ट नेक्स्ट आर्टिकल किससे रिलेटेड है, भारत की आकस्मिक निधि यानी कि इमरजेंसी यानी कि कंटिजेंसी फंड से। आर्टिकल 280 जो है ये रिलेटेड है फाइनेंस कमीशन से, यानी कि वित्त आयोग से संबंधित है, ठीक है। तो देखिए क्या होता है ना, 28 तारीख को ना सैलरी आती है, जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ होते हैं उनकी 28 तारीख को सैलरी आती है मिली। तो क्या होता है, महीने के 28 आते आते ना क्या होता है, सब कुछ जीरो हो जाता है ना, महीने के 28 तारीख आते आते सब कुछ जीरो होता है, उसके बाद ही फिर सैलरी आती है। तो आते आते जीरो, तो 280 किससे रिलेटेड है, फाइनेंस कमीशन से। पूरा फाइनेंस बिगड़ जाता है महीने के लास्ट में आते आते, यानी कि 28। ओके, अब नेक्स्ट है आर्टिकल 300 ए, और 300 रिलेटेड है राइट टू प्रॉपर्टी से, यानी कि संपत्ति का अधिकार। ओके, तो देखिए पहले ये किसमें था, ये फंडामेंटल राइट में था, तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया और उसको आर्टिकल 300 में जोड़ दिया गया। अब प्रॉपर्टी की बात हो रही है ना, तो प्रॉपर्टी सिर्फ आपको 300 रुपये में तो मिलेगी नहीं, तो ऐसे ही रिलेट करना है, थोड़ा सा ध्यान रखना है बस, प्रॉपर्टी यार 300 रुपये में थोड़ी मिलेगी, तो प्रॉपर्टी 300 ए हो जाएगा। आर्टिकल 312 है, तो ऑल इंडिया सर्विसेज की बात की गई है, जितने भी यूपीएससी पीसीएस के एग्जाम होते हैं ना, किसकी बात की गई, आर्टिकल 312 की बात की गई। अब देखिए पीसीएस यूपीएससी में जो भी फर्स्ट सेकंड थर्ड आता है ना, तो हमेशा जो फर्स्ट वाला रहता है ना पोडियम में बीच पे खड़ा रहता है। तो आप सोचिए यूपीएससी का एग्जाम हुआ, पीसीएस का एग्जाम हुआ, तो जो बच्चे हैं ना उनको फिर प्राइज़ दिया जा रहा है, तो हमेशा फर्स्ट वाला, चाहे वो फर्स्ट आया हो तो हमेशा सेंटर पे खड़ा रहता है, फिर सेकंड वाला, फिर थर्ड वाला, तो इस तरीके से चलता है ना। तो हमेशा तीन और दो के बीच में फर्स्ट वाला रहता है, हमेशा फर्स्ट वाला सेंटर में रहेगा ना। तो तीन सौ बारह किससे रिलेटेड है? अखिल भारतीय सेवा, it means all India services से, ठीक है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है तीन सौ पंद्रह और ये रिलेटेड है public service commission for the union and for the states. तो संघ और राज्य के लिए लोक सेवा आयोग, लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी की बात हो रही है, डायरेक्ट लोक सेवा की, तो लोक सेवा किससे रिलेटेड है? तीन सौ पंद्रह से, ठीक है। तो पीछे हमने पढ़ा तीन सौ बारह, तीन सौ बारह यानी कि ऑल इंडिया सर्विसेज से, उसके बाद ही फिर आ गया हमारा आर्टिकल तीन सौ पंद्रह, किससे रिलेटेड है? यूपीएससी से, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको, है ना, यूपीएससी से। तो आप देखिए कोई भी बच्चा फर्स्ट सेकंड थर्ड जो आता है ना, तो वो यूपीएससी की जब प्रिपरेशन करते हैं ना, तो कोई भी सिलेबस भाई पाँच पाँच बार रटता है, कोई भी सिलेबस पाँच पाँच बार रटता है। जो भी फर्स्ट सेकंड थर्ड बच्चा आएगा वो कोई भी सिलेबस पाँच पाँच बार रटेगा, तभी उसकी पोजीशन आएगी। तो तीन पाँच पाँच बार, तो थ्री फाइव से कितना होता है ना, फिफ्टीन होता है, और तीन यानी कि तीन सौ पंद्रह, तो तीन सौ पंद्रह जो आर्टिकल है वो यूपीएससी का आर्टिकल है, ठीक है। आर्टिकल तीन सौ चौबीस जो है वो superintendence direction and control of election to be vested in an election commission. तो बस आपको सीधा से याद रखना है, चुनाव आयोग की बात हो रही है, तो आर्टिकल कौन सा है इसका, तीन सौ चौबीस है, ठीक है। तो कैसे याद रखना है आपको, तीन में से आपके पास एक चॉइस है, तीन में से एक चॉइस है ना, तो चॉइस यानी कि चौबीस, मान लीजिए तीन लोग उठे हैं, तीन में से मेनली तीन ही चॉइस होती है, ऐसे याद रखना है, तीन में से एक चॉइस, तो तीन सौ चौबीस किससे रिलेटेड है, इलेक्शन कमीशन यानी कि चुनाव से, ठीक है। तीन सौ तीस जो है reservation of seats for scheduled caste and scheduled tribes in Lok Sabha, तो लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के सीटों का आरक्षण, तो एस टी एस सी जो है उनके सीट्स की बात की गई है लोकसभा में, कौन सा आर्टिकल है, तीन सौ तीस आर्टिकल है, ठीक है, तीन सौ तीस याद रखना है। नेक्स्ट है आर्टिकल थ्री फोर्टी थ्री, तो official language of the union, तो संघ की आधिकारिक भाषा की बात की गई है। अब देखिए थ्री फोर्टी थ्री बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पता भी होगा आप लोगों को कि भाषा की बात की गई है ना, तो कौन सा आर्टिकल है, three four three, three four three, okay. तो भाषा किसमें बात की गई, थ्री फोर थ्री में, ओके। नेक्स्ट है आर्टिकल three fifty two, article three fifty six, article three sixty, बहुत Important articles है और ये भी आप लोग को पता होगा क्योंकि ये रिलेटेड है इमरजेंसी से। सो नेशनल इमरजेंसी की बात की गई है तीन सौ बावन। अब आप देखिए यहाँ पर किसकी बात हो रही है ना, इमरजेंसी, ओके, और इमरजेंसी कौन लगाएगा, तो प्रेसिडेंट लगाएगा, ठीक है। तो प्रेसिडेंट का आर्टिकल होता है ना फिफ्टी टू, फिफ्टी टू होता है और तीन इमरजेंसी से रिलेटेड आर्टिकल है, तो थ्री फिफ्टी टू से स्टार्ट हो गए इमरजेंसी के articles, ठीक है। तो थ्री फिफ्टी टू, फिर कुछ नहीं, फिर हमने जोड़ दिया चार, थ्री फिफ्टी सिक्स, फिर हमने चार जोड़ दिया थ्री सिक्सटी, तो प्लस फोर करते गए तो थ्री सिक्सटी तक पहुंच गए, ओके। तो आपातकाल की उद्घोषणा यानी कि राष्ट्रीय आपातकाल, फिर राष्ट्रपति शासन लग गया, फिर वित्तीय आपातकाल लग गया। तो ऐसे आपको राष्ट्रपति से रिलेट करके याद रखना है। फिफ्टी टू हो गया राष्ट्रपति, क्योंकि तीन इमरजेंसी के आर्टिकल है तो थ्री फिफ्टी टू से हो जाता है स्टार्ट, तो थ्री फिफ्टी टू प्लस किया फोर, थ्री फिफ्टी सिक्स प्लस किया फोर, थ्री सिक्सटी, तो फाइनेंशियल इमरजेंसी जो है वो वित्तीय आपातकाल, ठीक है, कौन सा है, 360 आर्टिकल फाइनेंशियल इमरजेंसी का, जो आज तक अभी तक इंडिया में नहीं लगी है, ठीक है। आर्टिकल 368 जो है वो है power of parliament to amend the constitution, संविधान में संशोधन करने की संसद की शक्तियाँ, ठीक है। संविधान में संशोधन किया जा सकता है कौन से आर्टिकल के थ्रू, तो आर्टिकल 368, ठीक है। तो संविधान में हम संशोधन कर सकते हैं, तो संशोधन 368, और ये कहाँ से लिया गया था, साउथ अफ्रीका से लिया गया ना, तो आर्टिकल 368 किससे रिलेटेड है, संविधान में संशोधन। ओके, सो जितने भी Important articles हैं जो आपको पता होना चाहिए वो सारे articles हमने यहाँ पे पढ़ा है। आप इसको फिर से रिवाइज करते रहेंगे तो बहुत अच्छे से आपको याद हो जाएगा। एंड आई होप आप लोगों को समझ भी आ गया होगा। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे रिलेटेड टू आर्टिकल 32। तो आर्टिकल 32 जो है ये gives the right to individual to move to the Supreme Court. Okay, तो जो भी हमने फंडामेंटल राइट्स पढ़े ना, अगर जितने भी ऊपर के जो फंडामेंटल राइट्स है उसका आपके साथ हनन हो रहा है तो फंडामेंटल राइट जो है 32, ओके, उसके थ्रू आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं और सुप्रीम कोर्ट जब आपकी प्रॉब्लम सुनेगा तो वो रिट जारी करता है, यानी कि आदेश जारी करता है। कौन कौन से आदेश जारी करता है, 5 तरीके के। अब देखिए थ्री प्लस टू करोगे आप तो 5 होगा ना, यानी कि 5 तरीके के रिट जारी करता है आदेश। कौन से, बंदी प्रत्यक्षीकरण जिसको हैबियस कॉर्पस कहा जाता है, मैंडमस जिसको परमादेश कहा जाता है, सेरिटोरी जिसको प्रतिषेध कहा जाता है, प्रोहिबिशन जिसे उत्प्रेषण, एंड क्यूओ वारंटो अधिकार पृष्ठा, ठीक है। तो देखिए अधिकार पृष्ठा तो हिंदी में ना आप रिलेट करके इजीली याद कर सकते हो। सब देखो प प से ही है, प प प, यानी कि प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण एंड पृच्छा। ओके, तो ये जो 5 रिट्स हैं, ये जो अधिकार है ना किसके पास है, सुप्रीम कोर्ट के पास है, और ये रिट जारी करता है अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 32, 32 आर्टिकल के तहत, ठीक है। अब कुछ हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे कि हमने जो पढ़ा ना क्या वो हम अप्लाई कर पा रहे हैं कि नहीं, हमें याद है कि नहीं, ठीक है। तो हम 5 या 6 क्वेश्चंस का टेस्ट करते हैं। तो देखिए, which article of the constitution of India deals with the right to constitutional remedies, Bharat के संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक उपचारों का अधिकार से संबंधित है। अब संवैधानिक उपचारों के अधिकार से संबंधित है, यानी कि हमारे फंडामेंटल राइट्स की बात हो रही है। तो फंडामेंटल राइट्स हमारे किसके किसके बीच में थे, 12 से 35 थे ना। ओके, तो देखिए संवैधानिक उपचार अभी बस हमने पढ़ा तो बस इजीली हो जाएगा, आर्टिकल 32 हो जाएगा, है ना। 19 में क्या था, स्पीच बोलने की, यानी कि 19 के होते ही ना बिल्कुल बोलने का अधिकार आ जाता है। 14 के हैं तो 14 के समक्ष सब कोई इक्वल है, है ना। जो टीन होते हैं, 14 जो बच्चे होते हैं ना, वो सबके समक्ष इक्वल है। ओके, 21 में क्या था, 21 यानी कि किस करेंगे, माँ किस करेगी, तो जीने का अधिकार जैसे लगेगा वाओ जीने की चाह जग गई फिर से, तो इसमें जीने का अधिकार था, लाइफ से रिलेटेड था। बचा हमारा आर्टिकल 32, तो उपचारों का अधिकार यानी कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार article 32। Okay, next question is which of the following article deals with the impeachment process against the president of India. तो निम्नलिखित में से कौन सा आर्टिकल भारत के राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग प्रक्रिया से संबंधित है। महाभियोग प्रक्रिया से बिल्कुल टू द पॉइंट आपको याद होना चाहिए, आर्टिकल 61 तो हो जाएगा इंपीचमेंट प्रोसेस से। Okay, next question is the article of the Indian constitution dealing with the abolition of untouchability. तो अस्पृश्यता के उन्मूलन से संबंधित भारतीय संविधान का अनुच्छेद है, ठीक है। तो आप डायरेक्ट देखिए अस्पृश्यता यानी कि अनटचेबिलिटी, अब टच करने से डरते हैं ना कि अरे यार कहीं खतरा ना हो जाए, तो खतरा सतरा, तो आर्टिकल फर्स्ट हो जाएगा, यानी कि आर्टिकल 17 हो जाएगा option A. Okay, next question is by what name in our country mention in the constitution. तो संविधान में हमारे देश का उल्लेख किस नाम से किया गया है? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये एसएससी के। अब देखिए हमारे देश का उल्लेख भारत किसमें किया गया है, मतलब क्वेश्चन ये पूछा गया है कि संविधान में हमारा जो देश है वो किस नाम से उसको उल्लेख किया गया है। तो किस नाम से किया गया है, मेंशन किया गया है, इंडिया या भारत, इंडिया हिंदुस्तान, तो Bharat only, India Bharat and Hindustan. ठीक है, तो इंडिया एंड भारत के नाम से उल्लेखित किया गया है आर्टिकल 1 के अकॉर्डिंग। ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है किसके आर्टिकल के अकॉर्डिंग, हमने पढ़ा था क्योंकि भारत की बात हो रही है भाई, तो भारत ही होगा, तो इंडिया एंड भारत हो जाएगा। ठीक है, next question is article dash of the constitution of India deals with the provision relating to the administration and control of schedule area and schedule tribe. Bharat के संविधान का अनुच्छेद डैश अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित प्रावधानों से संबंधित है। अब आर्टिकल आपसे पूछा है कि एसटी और एससी के जो एरिया है उसका आर्टिकल क्या है। ओके, तो क्या था उसका आर्टिकल, देखिए 280, 266, 236, 244। तो कौन सा आर्टिकल था, 244 था। ठीक है, तो बस आपको याद रखना है एस टी एस सी यानी कि दो हो गए और दोनों एक तरीके से सेम जैसे हैं ना, तो सेम सेम तो फोर फोर, तो टू फोर फोर हो जाएगा, टू फोर्टी फोर। तो इस तरीके से रिलेट करके आपको ये क्वेश्चन भी याद रखना है। नेक्स्ट है which of the following article deal with the council of ministers to aid and advise the president. राष्ट्रपति की सहायता और सलाह देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा लेख मंत्रिपरिषद से संबंधित है। अब देखिए मंत्रिपरिषद यानी कि प्राइम मिनिस्टर, तो वैसे तो आपको याद ही होगा, मैंने आपको बताया था ना प्राइम मिनिस्टर या पीएम को सच्चा होना चाहिए, तो सच्चा साचार, सच्चा साचार, तो आर्टिकल 74 हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए आर्टिकल 40 पंचायत से रिलेटेड है, आर्टिकल 2, आर्टिकल 32। अब क्योंकि मंत्रिपरिषद यूनियन से रिलेटेड है ना, तो यूनियन का हमारा आर्टिकल क्या था, क्या था हमारा यूनियन का आर्टिकल 52 से लेके 151 तक था। तो देखिए बाकी तीनों ऑप्शन ना, आर्टिकल 2 हो गया, आर्टिकल 32 हो गया, आर्टिकल 40 हो गया, ये तो इसके रेंज में ही नहीं आ रहे। जो हमने जनरल आइडिया हमने दिमाग में बिठाया था ना अपने एज अ टिप्स, तो बस हमारा आर्टिकल अगर आपको याद भी नहीं है तो आर्टिकल 74 हो जाएगा इसलिए। ओके, तो इस तरीके भी क्वेश्चंस आते हैं बहुत सारे, जिसमें आपको थोड़ा सा अपना दिमाग लगाना है और एलिमिनेशन मेथड के थ्रू आप सही आंसर तक पहुंच सकते हैं, राइट। तो जितने भी Important articles थे वो मैंने यहाँ पे आपको पूरी कोशिश की है टिप्स एंड ट्रिक्स के थ्रू पढ़ाने की मोस्ट ऑफ द articles को। आई होप बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। ओके, देखिए वीडियो नहीं डल पाई बीच में क्योंकि मैं इसी वीडियो पे काम कर रही थी और वीडियो बनाने में, कंटेंट लिखने में, ट्रिक बनाने में टाइम लगता है। तो आई होप आप लोग को बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.